कहीं ना कहीं अगर आपको नॉर्मल laptop चाहिए, आप Gaming Laptop ले लोगे तो आपको बैटरी बैकअप उतना नहीं मिलेगा, फिर कहीं ना कहीं laptop बल्कि भी रहेगा और आपका एक्सपीरियंस पूरा ख़राब हो जाएगा। laptop बिकेगा नहीं फिर, और बिकेगा तो लॉस दे के जाएगा। क्या हाल है दोस्तों, I hope आप सब अच्छे होंगे। आज का ये वीडियो बहुत ज़्यादा नॉलेजेबल होने वाला है, बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन से भरा हुआ है, आपको कुछ डेफिनेटली सिखा देगा। अगर आप एक laptop बाय करना चाह रहे हो साठ हज़ार का, सत्तर हज़ार का, पचास हज़ार का, तो फिर ऐसे में आप लोग काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूज रहते हैं Gaming Laptop और नॉर्मल laptop के बीच में। अब नॉर्मल laptop से मेरा मतलब है आई जी पी यू वाले laptop से। आई जी पी यू आपका Gaming Laptop में भी होता है, बट वहाँ पे सपोर्ट करने के लिए आपको डेडिकेटेड ग्राफिक कार्ड मिलता है, बट नॉर्मल लैपटॉप्स के अंदर आपको कोई डेडिकेटेड ग्राफिक कार्ड नहीं मिलता। रिजल्टेंट आपको यहाँ पर बेटर बैटरी बैकअप मिलता है, ठीक है, जो Gaming लैपटॉप्स में इतना बेटर बैटरी बैकअप आपको नहीं मिल सकता। बहुत सारे लोगों को बहुत सारा कन्फ्यूज़न होता है, उन्हें पता ही नहीं होता है उनको laptop कौन सा चूज़ करना चाहिए। उनको कुछ कुछ ये तो पता होता है कि Gaming लैपटॉप बहुत पावरफुल होते हैं, बट कुछ लोगों को एक्चुअली Gaming Laptop की ज़रूरत ही नहीं होती है। उन्हें नॉर्मल laptop बाय करना चाहिए आई जी पी यू के साथ, बट वो Gaming Laptop बाय कर लेते हैं या फिर कंफ्यूज रहते हैं। मेरे से मोस्टली लोग पूछते हैं जब तो कंफ्यूज रहते हैं, परेशान रहते हैं कि Gaming Laptop चूज़ करें या नॉर्मल laptop चूज़ करें। तो ये जो वीडियो होने वाला है ये आपका ये वाला कंफ्यूजन पूरी तरह से दूर कर देगा, आपको बिल्कुल भी डाउट नहीं करना पड़ेगा, कोई परेशानी आपको नहीं होगी। मैं यहाँ पर आपके लिए कंपैरिजन कर रहा हूँ U series, H S series and H series के प्रोसेसर में। इससे आपको एग्जैक्ट पता चल जाएगा कि यू सीरीज़ वाले कहाँ यूज़ होते हैं, एच एस वाले कहाँ यूज़ होते हैं और एच वाले कहाँ यूज़ होते हैं। प्लस आपको कौन सी वाली सीरीज़ वाला प्रोसेसर या laptop बाय करना चाहिए। प्रोसेसर कैसे बाय करोगे, laptop ही बाय करोगे, उसकी के अंदर होगा प्रोसेसर, ठीक है। तो आपको क्लियर आइडिया इस वीडियो से मिलने वाला है कि एच लिया जाए या यू लिया जाए। ये समझना इसलिए भी ज़रूरी है कि कहीं आप गलती से Gaming Laptop चूज़ ना कर लो, आपको नॉर्मल की ज़रूरत हो आप गेमिंग ले लो, तो ऐसे में क्या होगा, आपका जो एक्सपीरियंस है वो बिल्कुल बेकार हो जाएगा। आपको काम करना होगा, कोडिंग करनी होगी, वेब डेवलपमेंट करना होगा, जो भी कुछ करना होगा। कहीं ना कहीं अगर आपको नॉर्मल laptop चाहिए, आप Gaming Laptop ले लोगे तो आपको बैटरी बैकअप उतना नहीं मिलेगा, फिर कहीं ना कहीं laptop बल्कि भी रहेगा और आपका एक्सपीरियंस पूरा ख़राब हो जाएगा। laptop बिकेगा नहीं फिर, और बिकेगा तो लॉस देके जाएगा। तो एक ही बार में आपको सही डिसीजन बनाना पड़ेगा जो कि सही भी है। तो ज़्यादा देर ना करते हुए शुरू करते हैं वीडियो को, बट वीडियो शुरू करा जाए उससे पहले हो जाए हमारा intro. Hi, this is Arun and you are watching technical drops. अगर आप नए हो चैनल पे, आप यकीन मानना आप चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को प्रेस करिए, आपको यहाँ पर laptop से रिलेटेड बहुत सारी इन्फॉर्मेशन मिलेगी हमारे चैनल पे। करीब करीब मैं 400 वीडियोस बना चुका हूं जो आपको नॉलेज से पूरी तरह भर देंगे। इससे पहले भी मैंने काफ़ी सारे प्रोसेसर्स, काफ़ी सारे ग्राफिक्स कार्ड का कंपैरिजन किया है, थ्योरेटिकल कंपैरिजन किया है, प्रैक्टिकल कंपैरिजन किया है, तो वो आप देख सकते हो। ऊपर आई बटन में आपको कुछ लिंक्स मिल जाएंगे और डिस्क्रिप्शन में भी मैं कुछ सजेशन आपको दे दूंगा यहाँ पर वीडियोस के। कहने का मेरा ये मतलब है कि अगर आपको ये सारी चीज़ों में इंटरेस्ट है या laptop लेने वाले हो तो पहले थोड़ा सा समझ लो चीज़ों को, उसके बाद चूज़ करना, आप बिल्कुल भी रिग्रेट नहीं करोगे अगर आप सही से चूज़ करोगे। तो चलिए शुरू करा जाए फटाफट कंपैरिजन। आप अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, आपको 5500U दिखाई दे रहा होगा, 5600HS दिखाई दे रहा होगा और 5600H दिखाई दे रहा होगा। तो ये जो तीनों प्रोसेसर हैं ये आसपास के प्रोसेसर हैं। जैसे आप पचपन हज़ार रुपये से शुरुआत करते हो laptop की बाय करने के लिए, तो यहाँ पर आप जैसे ही पचपन से शुरू करते हो साठ पैंसठ तक पहुँचते पहुँचते आपको ये वाले प्रोसेसर मिलने शुरू हो जाते हैं। आपको you series वाला भी मिलता है और उसी में थोड़ा सा ज़्यादा पावरफुल आपको एस सीरीज़ का भी मिलता है। दोनों प्रोसेसर आसपास के हैं, आप एक बराबर इन प्रोसेसर्स को मान लो, एक बराबर इन टर्म ऑफ मनी मैं बोल रहा हूँ कि ये भी जो 5500U है ये भी शुरुआती रेंज का प्रोसेसर है you series का, और ये जो एच सीरीज़ है, एच सीरीज़ का जो 5600H है ये भी शुरुआती रेंज का प्रोसेसर है। तो सबसे पहले मैं आपको ये बताता हूँ कि ये U H H S use कहाँ होते हैं, क्या ज़रूरत पड़ गई U H H S series के प्रोसेसर बनाने की, अलग-अलग क्यों बनाए हैं। तो सबसे पहले ये समझ लेते हैं दोस्तों। ये देखिए, you series के जो प्रोसेसर होते हैं ये लो पावर्ड प्रोसेसर होते हैं, बैटरी एफिशिएंट होते हैं, स्टैंडर्ड प्रोसेसर इन्हें बोला जा सकता है। मतलब भर भर के ज़्यादातर नोटबुक्स के अंदर यही वाले प्रोसेसर लगाए जाते हैं। इससे क्या होता है, यूज़र का एक्सपीरियंस काफ़ी अच्छा हो जाता है। और वहीं पर एच सीरीज़ के जो प्रोसेसर हैं वो हाई परफॉर्मेंस प्रोसेसर होते हैं, पूरी पावर देने के लिए बनाए गए हैं, बिल्कुल भी कॉम्प्रोमाइज़ आपको परफॉर्मेंस से तो देखने को मिलेगा नहीं इन प्रोसेसर के अंदर। और ये गेमिंग लैपटॉप्स के लिए बनाए गए हैं। तो जो हैवी हैवी गेमिंग लैपटॉप्स होते हैं ना, जिनके अंदर बढ़िया बढ़िया ग्राफिक कार्ड लगे हुए होते हैं, तो उन लैपटॉप्स में डालने के लिए एस सीरीज़ के प्रोसेसर बनाए हैं, क्योंकि ग्राफिक कार्ड का साथ निभाने के लिए एक बढ़िया प्रोसेसर चाहिए होता है जिसकी टीडीपी भी हाई हो। Next processor H S series के प्रोसेसर कहाँ यूज होते हैं, देखिए एच एस का यहाँ पर मतलब है, देखिए एच तो हो गया हाई परफॉर्मेंस, ठीक है, और एस का मतलब है स्लिम फॉर्म फैक्टर। तो जो भी laptop गेमिंग laptop होते हैं और स्लिम होते हैं, या फिर उन्हें आप कंटेंट क्रिएशन वाले laptop भी बोल सकते हो, तो उन लैपटॉप्स के अंदर आपको एच एस सीरीज़ के प्रोसेसर्स दिखाई देते हैं। ये प्रोसेसर्स बेसिकली थोड़ी सी लोअर टीडीपी पे काम करते हैं in comparison of H series processor, और यहाँ पर ये जो है थोड़ी सी कम परफॉर्मेंस निकालते हैं, बट u series के कंपैरिजन में काफ़ी ज़्यादा परफॉर्मेंस निकालते हैं। तो यहाँ पर काफ़ी थिन, मेरे ख्याल से आप समझ गए होंगे, जो काफ़ी थिन वाले laptop होते हैं उनके लिए बना है यू, और जो थोड़े से हैवी और ज़्यादा हैवी, अ, लैपटॉप्स होते हैं उनके लिए बना है एच। अब मैं आपको दोस्तों कुछ ऐसा डेटा दिखाऊंगा जो आपके लिए समझना ज़रूरी है। अगर ये डेटा आप देख लेंगे तो आपको काफ़ी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। और यहाँ पर मैंने वही ज़रूरी डेटा लिया है जो आपके लिए समझना ज़रूरी है, कोई फालतू की बात नहीं करेंगे, कुछ कन्फ्यूज़न करने का मेरा इरादा नहीं है। तो यहाँ पर आप 5500U, 5600HS, 5600H को देख सकते हैं। यहाँ पर इन तीनों की क्लॉक स्पीड मैंने यहाँ पे मेंशन कर रखी है। 2.1 गीगाहर्ट्ज़ कम से कम मेंटेन कर सकता है 5500U, और 5600HS और 5600H थोड़ी सी ज़्यादा गीगाहर्ट्ज़ की क्लॉक स्पीड पर सेट किए गए हैं जो लो वाली क्लॉक स्पीड है। तो यहाँ पर ऐसा इसलिए करा जाता है क्योंकि यू यू सीरीज़ के जो प्रोसेसर हैं उनकी क्लॉक स्पीड अगर कम भी होगी ना तो भी वो वर्ड, एक्सेल या फिर इस तरह के जो भी लाइट वेट सॉफ्टवेयर्स होते हैं वो आराम से चला सकते हैं। और एच सीरीज़ के प्रोसेसर जो होते हैं और एच एस सीरीज़ के प्रोसेसर जो होते हैं उनकी क्लॉक स्पीड को थोड़ा सा बेस क्लॉक स्पीड को हाई इसलिए रखा जाता है, करीब करीब 1.2 गीगाहर्ट्ज़ इसलिए रखा जाता है ताकि गेम्स ठीक से चल पाएँ। ये वाले जो प्रोसेसर होते हैं मोस्टली आपको थ्री गीगाहर्ट्ज़ के ऊपर ही काम करते मिलेंगे, क्योंकि इतना ज़रूरी होता है गेम्स को अच्छे गेम्स में अच्छे एफपीएस प्रोड्यूस करने के लिए, ग्राफिक कार्ड का साथ निभाने के लिए। अगर यहाँ पे क्लॉक स्पीड ज़्यादा कम कर दी जाएगी तो फिर ग्राफिक कार्ड का साथ नहीं निभा पाएंगे एच एस और एच सीरीज़ वाले प्रोसेसर। और अगर यू सीरीज़ वाला कोई प्रोसेसर लगा हुआ है किसी गेमिंग लैपटॉप के अंदर या फिर ज़बरदस्ती उस लैपटॉप को गेमिंग लैपटॉप बनाया गया है, तो यहाँ पर यू सीरीज़ का जो प्रोसेसर है ना वो अपनी क्लॉक स्पीड को करीब करीब तीन गीगाहर्ट्ज़ से ऊपर ही मेंटेन करेगा, तभी वो गेम्स में बढ़िया तरह से काम कर पाएगा। ये सब कुछ ऑटोमेटिकली होता है, ऑटो शिफ्ट होता है, आपको कुछ नहीं करना है, प्रोसेसर अपने आप बहुत रैपिड फास्ट स्पीड से कर लेते हैं। तो मेरे ख्याल से आपको समझ में आ गया होगा कि मैं क्या बताना चाहता हूँ। इसीलिए यू सीरीज़ के जो प्रोसेसर होते हैं वो ज़्यादा बैटरी एफिशिएंट होते हैं in comparison of H series processor. H वाला उतना बैटरी बैकअप कभी नहीं दे सकता जितना यू वाला दे देगा। थोड़ा सा एस सीरीज़ के प्रोसेसर के बारे में बता देता हूँ। देखिए एस सीरीज़ के जो प्रोसेसर होते हैं वो थोड़े से ज़्यादा टीडीपी पे काम करते हैं, मतलब फुल टीडीपी पे काम करते हैं, करीब करीब पैंतालीस watt depending upon processor configuration. तो यहाँ पर जो प्रोसेसर होता है ना वो काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस या फिर कह लीजिए फुल परफॉर्मेंस निकाल पाता है यू सीरीज़ के प्रोसेसर के कंपैरिजन में। पूरी की पूरी परफॉर्मेंस निकालेगा और बिल्कुल भी आपको कॉम्प्रोमाइज़ परफॉर्मेंस में देखने को नहीं मिलेगा। तो ये एडवांटेज होती है एस सीरीज़ के प्रोसेसर की, पावर ज़्यादा ले रहा है तो काम भी ज़्यादा कर देगा। तीनों ही प्रोसेसर की कैश वाली इन्फॉर्मेशन आपको स्क्रीन पे दिख रही होगी, ये आप खुद पढ़ लेना, इसमें ज़्यादा कुछ बताने का है नहीं, इससे कोई ज़्यादा कुछ फ़र्क भी नहीं पड़ता है। मेन प्रोसेसर की परफॉर्मेंस देखी जाती है, तो ये आप अपने आप देख लेना। अब तीनों ही प्रोसेसर में आप देख लीजिए, आपको छः कोर बारह थ्रेड तीनों ही प्रोसेसर के अंदर देखने को मिल रहे हैं। तो मतलब फिजिकली ये तीनों प्रोसेसर कोर्स के मामले में सेम है। और टीडीपी की इन्फॉर्मेशन मैं आपको बता देता हूँ। देखिए टीडीपी की अगर बात करें, ये होती है थर्मल डिज़ाइन पावर। आपका प्रोसेसर जो है वो कितना मैक्सिमम पावर को कंज्यूम कर सकता है और उसका जो लैपटॉप का थर्मल सिस्टम है ना वो कितना पावर जो है प्रोसेसर आपका कंज्यूम करे और वो उसकी हीटिंग को संभाल ले, ठीक है। ये थोड़ा सा सिंक्रोनाइजेशन में काम करता है। तो यहाँ पे जो टीडीपी है ना 5500U की, वो 25 वॉट है। वहीं एच एस और एच वाले की आप देख सकते हो करीब करीब 10 वॉट ज़्यादा है एच एस की यू के कंपैरिजन में, और एच की 20 वॉट ज़्यादा है। तो यहाँ आप देख पा रहे होंगे इन प्रोसेसर्स के अंदर पावर कंजम्पशन का डिफरेंस है, इसीलिए परफॉर्मेंस में काफ़ी डिफरेंस है। जो हमारे थिन एंड लाइट लैपटॉप होते हैं ना, उनके अंदर कूलिंग सिस्टम इतना बेहतरीन होता ही नहीं है, ज़्यादा बेहतरीन कूलिंग सिस्टम नहीं होता है। इसी वजह से यहाँ पे जो टीडीपी है उसको कम करके रखा जाता है, जिससे कि प्रोसेसर ज़्यादा पावर को कंज्यूम ना करे, क्योंकि संभाल तो वो पाएगा नहीं। लैपटॉप आपका थर्मल सिस्टम उसका ऐसा होगा नहीं जो संभाल ले उसकी हीटिंग को, तो इसीलिए कम ही रखो और नॉर्मल वाले सारे काम तो करवा ही देगा आराम से, या फिर थोड़ा हैवी भी काम करना है तो करवा देगा आराम से। जब तक आपको गेम्स नहीं खेलने हैं तब तक यू सीरीज़ वाले प्रोसेसर आपके लिए मोर देन इनफ हैं। तीनों ही प्रोसेसर सेवन नैनोमीटर की टेक्नोलॉजी पे काम करते हैं, सबका ट्रांजिस्टर साइज सेवन नैनोमीटर है और तीनों ही प्रोसेसर 105 डिग्री तक टेम्परेचर झेल सकते हैं। आप यहाँ पर स्कोर देखिए, इससे आपको और ज़्यादा क्लैरिटी मिलेगी और मैं जो चीज़ें आपको समझा रहा हूँ वो और अच्छी तरह समझ में आएगा। यहाँ पर मैंने सिनेबेंच आर ट्वेंटी थ्री स्कोर को कंपेयर किया है फिफ्टी सिक्स हंड्रेड एच के और फिफ्टी फाइव हंड्रेड यू के। एक यू सीरीज़ का प्रोसेसर, एक एच सीरीज़ का प्रोसेसर को इसीलिए कंपेयर किया ताकि आपको सिंगल कोर में और मल्टी कोर परफॉर्मेंस पे डिफरेंस पता चले। देखिए पावर कंजम्पशन जाहिर सी बात है फिफ्टी सिक्स हंड्रेड एच का ज़्यादा है, ठीक है, तो इसीलिए ये परफॉर्मेंस आपकी ज़्यादा निकाल के देगा, ठीक है। लेकिन कितनी ज़्यादा निकाल के देगा ये आपको स्क्रीन पे दिख रही है। देखिए सिंगल कोर परफॉर्मेंस में फिफ्टी सिक्स हंड्रेड एच करीब करीब साढ़े पंद्रह परसेंट ज़्यादा काम करता है फिफ्टी फाइव हंड्रेड यू से सिंगल कोर में, एक सिंगल कोर। और मल्टी कोर परफॉर्मेंस आप देख पा रहे होंगे करीब करीब पैंतीस या छत्तीस परसेंट आप मान लो, या फिर चालीस परसेंट तक आप मान सकते हो, क्योंकि हर एक लैपटॉप का थर्मल सिस्टम अलग-अलग होता है, उसी के अकॉर्डिंग प्रोसेसर अलग-अलग टीडीपी पे काम करते हैं। तो ज़रूरी नहीं है सारे प्रोसेसर 45 वॉट पे ही काम करें, कुछ हो सकता है 44 वॉट पे काम करें, 43 पे करें, या फिर डिपेंडिंग अपॉन थर्मल सिस्टम वो ज़्यादा पे भी काम कर सकते हैं। ये सब कंपनी जो है कॉन्फ़िगर करती है। तो यहाँ पर जो बेटर और पावरफुल निकला वो निकला एच सीरीज का प्रोसेसर। तो यहाँ आप देख सकते हो, आपको डिफरेंस दिखाई दे रहा होगा। 5600 एच एस प्रोसेसर जो है वो यू सीरीज के कंपैरिजन में करीब करीब 26% ज़्यादा परफॉर्मेंस निकालेगा, और वहीं एच सीरीज़ का प्रोसेसर यू सीरीज़ के कंपैरिजन में करीब करीब 35 से 40% ज़्यादा परफॉर्मेंस निकालेगा। यहाँ पर पाई चार्ट के थ्रू भी आप देख सकते हैं, ये भी मैंने दिखाने की कोशिश की है ताकि आपको अच्छी तरह समझ में आए। तो देखिए यहाँ पर एच सीरीज़ के जो प्रोसेसर हैं, ग्रीन पार्ट जो है एच वाला है, तो यहाँ आप देखिए कितना ज़्यादा, एक अगर सर्किल में हम देखें तो यहाँ पर कितना ज़्यादा हिस्सा एच सीरीज़ वाला ले रहा है। तो इसी से पता चलता है कि एच वाला पार्ट ज़्यादा है, एच बेहतर है। बट नॉर्मल लोगों के लिए एच बेहतर नहीं है। जिन लोगों को Gaming Laptop लेना है, 1650 ग्राफिक कार्ड, 3050, 3050 Ti, अगर किसी भी हैवी ग्राफिक कार्ड के साथ में पेयर करा हुआ है लैपटॉप, Gaming Laptop है, तो वहाँ पे एच सीरीज़ का प्रोसेसर दिखेगा। नॉर्मल काम करने हैं, ऑफिस के टास्क करने हैं, स्टूडेंट हो आप, कोडिंग के लिए चाहिए, प्रोग्रामिंग के लिए चाहिए, कितना भी कैसा भी इस तरह का जो हल्का काम होता है जहाँ तक आपको गेम नहीं खेलने होते हैं, इवन ऑटो कैड और इस तरह के सॉफ्टवेयर भी आपको चलाने हैं, तो आपके लिए यू सीरीज़ का प्रोसेसर बेहतर है क्योंकि आपको ज़्यादा बैटरी बैकअप चाहिए होगा जो एच वाला नहीं देगा। प्लस लैपटॉप का फॉर्म फैक्टर भी हल्का होगा, लैपटॉप लाइट वेट होगा, पतला होगा, काम करने में आसान होगा, लाने ले जाने में आसान होगा। एच वाले लैपटॉप जो है थोड़े मोटे होते हैं, भारी होते हैं और उनको पावर चाहिए होती है ऑल द टाइम बढ़िया तरीके से काम करने के लिए, क्योंकि मैंने बताया कि उनको क्लॉक स्पीड जो है अपनी मेंटेन करनी होती है थ्री गीगाहर्ट्ज़ के ऊपर। तो यहाँ इस वीडियो में मैंने काफ़ी इन्फॉर्मेशन ऐसी डाली है जो आपके लिए ज़रूरी थी। मैंने अपना एक तरीके से आपको समझाने की कोशिश करी है कि आप गलत डिसीजन बिल्कुल ना लो। अगर आपको किसी लैपटॉप के अंदर डाउट है, आप कुछ पूछना चाह रहे हो, आप मेरे साथ कुछ डिस्कस करना चाह रहे हो, आप नीचे कमेंट बॉक्स में अपना क्वेश्चन पुट करो, आप अपनी क्वेरी पुट करो, मैं उसको रीड करूँगा, कोशिश करूँगा रीड करने की, रिप्लाई करने की, हो सकेगा तो इंस्टाग्राम पे रिप्लाई करूँगा। बट आप रॉन्ग डिसीजन मत लो। जो भी सजेशन है आपकी, मतलब जो भी आप बाय करना चाह रहे हो, आप नीचे कमेंट बॉक्स में मुझे बताओ, मैं आपको बताऊंगा सही कर रहे हो, गलत कर रहे हो, क्या कर रहे हो। तो इस तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोस मेरे चैनल पे और भी ढेर सारे हैं, वो भी आप देखना, आपको नॉलेज बहुत मिलेगी। कहीं किसी पॉइंट पर मैं गलत लगा हूं तो मुझे नीचे कमेंट करके ज़रूर बताना, मैं उसे इंप्रूव करूंगा। साथ ही साथ मिलता हूं आपसे अपने नेक्स्ट वीडियो में बढ़िया टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद। और हाँ, सब्सक्राइब जरूर करना, सब्सक्राइब करना मत भूल जाना। बाय।